हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं कि आप स्टॉप लॉस को ट्रेल कैसे कर सकते हैं या फिर स्टॉप लॉस को आप चार्ट के ऊपर कैसे लगा सकते हैं। तो देखिए, अभी मैंने एक ऑर्डर प्लेस किया है जो कि आप देख सकते हैं कि अभी करंटली क्या इसका यहाँ पे चल रहा है पीएनएल। तो कोई भी स्टॉप लॉस लगाने के लिए सिंपल आपको क्या करना है कि इस तरह से आप यहाँ पे देखेंगे तो स्क्रीन को आप सबसे पहले तो प्रीमियम वाला ये चार्ट है, ठीक है। कभी भी आपको जो स्पोर्ट चार्ट होता है उस पर आपको स्टॉप लॉस नहीं लगाना है, प्रीमियम चार्ट के ऊपर लगाना है। तो प्रीमियम चार्ट पे आप आएंगे और इस तरह से आप यहाँ पे अगर टच करके रखेंगे अपने फिंगर्स को तो इस तरह का एक आ जाएगा जो कि मूव कर रहा है। तो यहाँ पे भी आपको स्टॉप लॉस लगाना है। सिंपल आप यहाँ पे इस तरह से इसको लेके जाएंगे और जो आपको साइड में प्लस का बटन दिख रहा है उस पर आप एक बार प्रेस करेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पे प्रेस करेंगे तो यहाँ पे जो तीसरा वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है, ये वाला सेल निफ्टी फिफ्टी और ये वाला यहाँ पे, तो तीसरा वाला ऑप्शन आपको चूज़ करना है। तीसरे वाले ऑप्शन में ही आपका जो स्टॉप लॉस लगेगा। अगर आप दूसरा या फिर पहला वाला ऑप्शन को चूज़ करते हैं तो वहाँ पे आपका स्टॉप लॉस एरर बता देगा और वो नहीं लगेगा। तो तीसरा वाला ऑप्शन को कैसे आपको लगाना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो अभी मेरा ऑलरेडी यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा हुआ है, तो अभी लग रहा है कि ये ऑटोमेटिकली हिट भी हो जाएगा। और ट्रेल वगैरह करना है तो सिंपल ट्रेल करने का मेथड क्या है कि आप इस तरह से यहाँ पे इसको इस पर आप टच करेंगे और यहाँ से इसके ऊपर आप ट्रेल भी कर सकते हैं। तो अभी हमने ऑलरेडी जो है यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा रखा है, तो यहाँ भी देखते हैं कि स्टॉप लॉस अगर हिट हो जाता है, यहाँ पे जैसे टच होगा तो ऑटोमेटिकली स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। मॉडिफाई करने के लिए सिंपल यहाँ पे जो ये आपको दिख रहा है फिफ्टी, उस पर आपको क्लिक करना है। सिंपल इस तरह से क्लिक करके यहाँ पे मॉडिफाई भी कर सकते हैं। जैसे मुझे यहाँ पे थोड़ा सा प्राइस को इंक्रीज़ करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे दस डाल देता हूँ और यहाँ पे मैं फाइव कर देता हूँ और इस तरह से मैं जैसे ही मॉडिफाई करूँगा मॉडिफाई ऑर्डर पे, तो यहाँ पे देखिए कुछ वेट होगा और ऑटोमेटिकली जो थोड़ा सा ऊपर चला जाएगा। तो अभी जैसे ही यहाँ पर टच होता है तो देखिए ऑटोमेटिकली ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो गया है और हमारा जो है एसएल जो है ऑटोमेटिकली लग चुका है। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो चुका है जो कि आप यहाँ पे ईजिली देख सकते हैं। तो इस तरह से आप चार्ट के ऊपर कोई भी स्टॉप लॉस को ईजिली लगा पाएंगे, जो कि ईजिली आपका यहाँ से सारा कुछ विजिबल होगा। तो स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट भी हो चुका है। अभी मैं आपको डायरेक्टली पोजीशंस पे भी जाके दिखा देता हूँ। तो यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ, सिंपल ऑर्डर पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप पोजीशंस में देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे पोजीशंस में ऑटोमेटिकली स्क्वायर अप हो चुका है। ऑर्डर में आप जाके देखेंगे तो ऑर्डर में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी जो स्टॉप लॉस को मैंने मॉडिफाई किया था वो यहाँ पे हिट हो चुका है। यहाँ पे जो लिखा हुआ है टी वी यानी कि ट्रेडिंग व्यू के चार्ट को यूज़ कर रहा था, तो इसीलिए यहाँ पे टी वी लिखा हुआ आ रहा है। तो इस तरह से आप चार्ट के ऊपर ही जो है स्टॉप लॉस को लगा सकते हैं। और स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है तो वहीं से आप मॉडिफिकेशंस करके ईजिली उसको ट्रेल भी कर सकते हैं।